इस वीडियो में हम बात करेंगे नियूरोकाइन एलसी टेबलेट के बारे में दोस्तों अगर आपको नियूरोकाइन एलसी की पूरी जानकारी चीए जैसे आप इसके बेनिफिट्स के बारे में जानना चाहते हैं इसके side effect के बारे में जानना चाहते हैं इसके uses के बारे में जानना चाहते हैं इसके doses के बारे में जानना चाहते हैं या इसके precautions के बारे में जानना चाहते हैं complete जानकारी चीए दोस्तों इस वीडियो को बिना skip के पुरा देखिए तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं ये पंदरा गोली के स्क्रिप में आती है दोस्तों ये मैंकाइन फार्मादवरा बनाए गया एक बहुत ही बेतरीन और चर्चित प्रोड़क्ट है इसली आपको कहीं भी किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है दोस्तों इसके MRP 224 रुपे है अगर इसके इंग्रियंट्स की बात करें तो इसमें L-Carnitin 500 mg में डाला जाता है मीकोबालामीन 1500 mcg में डाला गया है और फॉलिक एसिद इसमें 1.5 mg में डाला गया है बात कर लेते हैं इसके benefits की इसके uses की कि किस केस केस में इस टैबलेट को दिया जाता है अगर किसी बंदे के अंदर nutrition की deficiency हो गई है उसके अंदर बहुत ज़्यादा कमजोरी हो गई है उसके बाड़ी में weakness है ऐसा लगता है कि nutrition की कमी हो गई है तो nutrition की कमी की case में इसको दिया जाता है अगर आपके सरीर में बिटमिन्स का imbalance हो गया, बिटमिन्स की कमी हो गई है तो उस case में भी दिया जाता है Eurokind LC में जो बिटमिन्स डाले जाते हैं वो आपके body के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी होते हैं आपकी body की functioning के लिए, आपकी body को run कराने के लिए, आपकी दिन्चर्या के लिए होती ही जरूरी होते हैं आपकी पूरी body पे जो है काम करते हैं, आपके blood circulation को अच्छा करते हैं अगर आपका blood circulation रुका हुआ है कहीं पे, जिसकी वज़े से आपके किसी body part में जंजनाहाट हो रही है सुनुपने की सिकायत है, नमनेश की सिकायत है, तो उस case में Neurokine LC tablet बहुत यह अच्छा काम करता है अगर आपके किसी body part में अगर कहीं भी अगर नस चिपका हुआ है, नस दबा हुआ है, तो उस case में बहुत यह अच्छा काम करता है यह tablet आपको एक तरीके से energy देता है, आपके अंदर खून की कमी को भी पूरा करने का काम करता है एक तरीके कह सकते हैं, formation of red blood cells, मतलब red blood cells का formation करता है जिससे आपके अंदर कमजोरी दूर हो जाती है दोस्तों, अगर इसके side effect के बात करें, तो nausea, vomiting, headache, इसी तरह के कुछ side effects है अगर इसके precautions की बात करें, तो जितनी dose आपको बोली जाए, doctors के द्वारा उतनी ही dose लेनी है चुकि कोई भी दवा हो, वो ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए आपको चुकि ज़्यादा लेने से आपको कोई भी side effect दे सकती है और especially pregnancy में लेने से पहले एक बार जरूर अपने डॉक्टर से consult करें इस tablet को लेने के दोरान आप drive कर सकते हो या आपको liver संबंधित बीमारी है, kidney संबंधित बीमारी है तो भी इस tablet को लिया जा सकता है लेकिन दोस्तों बिसेश कर अगर आप कोई gas की दवा ले रहे हैं तो उसको दो घंटे के अंतराल में ले चुकि इस tablet के साथ में आपको anti-acid tablet नहीं लेनी है तो इसके doses की बात करें तो generally एक time इस tablet को दिया जाता है आसा करता हूँ इस product के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल गए होगी और आप संतुष्ट हुए होगे तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलता हूँ आपसे एगले वीडियो में किसी और टापिक पे तब तक के लिए नमस्कार